दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम जानेंगे call aane par अगर दिखाई नहीं देता है तो हम उसको कैसे ठीक कर सकते हैं। तो दोस्तों, अगर आपके फ़ोन पे भी कोई भी कॉल कर रहा है तो screen par आपको कुछ भी show नहीं हो रहा है या कुछ भी दिखाई नहीं दे रहा है कि कौन कॉल कर रहा है कौन नहीं कर रहा है, तो इसी प्रॉब्लम को सॉल्व करने का तरीका मैं आज आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ। तो चलिए देख लेते हैं इसको कैसे कर सकते हैं। तो सबसे पहले क्या करना है, हमने अपने mobile की सेटिंग्स में जाना है। तो ये जो सेटिंग्स का आइकन दिखाई दे रहा है इस पर टैप करेंगे तो mobile की सेटिंग्स खुल जाएंगी। तो आपने यहाँ पे क्या करना है, आपको नीचे स्क्रॉल करना है। तो यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा ऐप्स का, इस पर टैप कर देंगे और यहाँ पे आने के बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे मैनेज ऐप्स का ऑप्शन मिलेगा, उस पर टैप कर देंगे। तो इसको करने के बाद आपने क्या करना है, ऊपर आपने सर्च करना है फ़ोन सर्विसेज। तो यहाँ पर आपको फ़ोन सर्विसेज वाले ऑप्शन में जाना है, तो आप इस पर टैप कर देंगे। तो जैसे ही फ़ोन सर्विसेज खुलेंगी तो यहाँ पर आपने ध्यान से ये स्टेप करना है। आपको क्या करना है, ये जो नोटिफिकेशंस का ऑप्शन दिखाई दे रहा है आप इस पर टैप करेंगे। तो जैसे ही यहाँ पर टैप करेंगे तो यहाँ पर ये जो सारी नोटिफिकेशंस है ये सारी टर्न ऑन होनी चाहिए, यानी कि ब्लू में दिख रही होनी चाहिए। तो अगर आपके केस में कोई भी ऑफ है, इस तरीके से अगर ऑफ है तो आपने क्या करना है, उसको ऑन कर देना है, सबको ब्लू कर देना है, सबको ऑन कर देना है। तो ये जो ऊपर की तीन ऑप्शंस हैं ये सबसे इंपॉर्टेंट है, ये तीनों ऑन होनी चाहिए। उसके अलावा ये साउंड वाली नीचे की दो हैं, ये भी ऑन होनी चाहिए। ये सारी की सारी आपने ऑन कर देनी है। जैसे ही आप ये कर देंगे उसके बाद आपने बैक आना है और अपने फ़ोन को रीस्टार्ट कर लेना है। तो जैसे ही आप ये करेंगे तो आप देखेंगे कि वो जो आपको प्रॉब्लम आ रही थी कि call aane par दिखाई नहीं देता है या screen पे कुछ भी show नहीं होता है, तो वो प्रॉब्लम आपकी सॉल्व हो जाएगी। अगर ये वीडियो आपको काम का लगा तो इसको लाइक ज़रूर करें, साथ ही इसको शेयर करें अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ। तो मैं मिलूंगा आपको अपनी अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय एंड टेक केयर।